आप देख रहे हैं the Daily Show with Munir Memon.
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। सियासत का दर्जा हरारत अपने उरूज पर नजर आता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का काफिला इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा है, तो वहीं पे पाकिस्तान के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब चाइना के 2 रोज़ा दौरे पे रवाना हो चुके हैं। इस दौरे के हवाले से बड़े सारे मामलात और बहुत से ख्यालात का इजहार किया जा रहा है और तनकीद भी की जा रही है मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के इस दौरे के हवाले से कि जिस हवाई जहाज़ में सवार होकर चाइना रवाना हुए हैं उसकी जो मनाजिर आप इस वक्त देख भी सकते हैं। इस तैयारे के बारे में कहा जा रहा है कि 350 पैसेंजर्स को कैरी करने वाला हवाई जहाज खास तौर पे, खुसूसी तौर पे शहबाज शरीफ साहब को चाइना लेके जाएगा और ये वहां पे 2 रोज तक कयाम करेगा। यानी कि अगर इस तमाम तर सूरत हाल में ये देखा जाए कि PIA का ये जहाज जिसमें 350 पैसेंजर्स बैठ सकते हैं, वो जहाज अब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की खिदमत में दिन रात सर्व रहेगा। और इसके अलावा जो इसके ऊपर जो तकमीना लगाया जा रहा है वो तकरीबन $30,000 का लगाया जा रहा है। इसकी अगर पाकिस्तानी रुपए में अगर आप खुद कन्वर्ट कर लें, क्योंकि आजकल ये कहना भी बड़ा मुश्किल है कि रुपए और डॉलर की जो कदर है जिसमें बतदरीज देखा जा रहा है कि डॉलर की कदर में इजाफा हो रहा है, तो कैलकुलेशंस किसी भी किस्म की देना इस वक्त यकीनी तौर पर मुश्किल होगा। और $30,000 का जो ये एक्सपेंस रिपोर्ट किया जा रहा है मुबैना तौर पर सवालात खड़े कर रहा है मुस्लिम लीग नून के शायाना शान खर्चों पे, और जो मनाजिर देखने में आ रहे हैं वो भी इससे कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ दिखाई नहीं देते। ये जो काफिला मुस्लिम लीग नून का, जिसमें हम देख सकते हैं कि मरियम औरंगजेब साहिबा और इसहाक डार साहब हवाई जहाज़ की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, और वो जिस अंदाज से पाकिस्तान की सूरत हाल के ऊपर, पाकिस्तान की माशी मुस्तकबिल के ऊपर चाइना के हवाले से जो कुछ कहते हुए दिखाई दे रहे हैं, यकीनी तौर पर यह बड़ा अहम होगा कि जब ये काफिला इस तैयारे में पाकिस्तान से रवाना होगा तो इसका बोझ कौन उठाएगा, ये किसके टैक्स का पैसा है जो अवाम यकीनी तौर पे दिन रात खून पसीने की कमाई से अपने अदा करती है, जिसको इस तरीके से उड़ाया जाता है। क्या इस दौरे के ऊपर जो अखराजात हैं इसकी तफसीलात हुकूमत शेयर करेगी? क्या मुस्लिम लीग नून की मौजूदा क़यादत इस दौरे के हवाले से जो इस वक्त सवालात उठाए जा रहे हैं, जो शकूक व शुबात ज़ाहिर किए जा रहे हैं, ख़ास तौर पर इस तैयारे के हवाले से जो कंट्रोवर्सी जन्म ले रही है उसके हवाले से क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो क़यादत है वो इसके ऊपर कोई लब कुशाई करते हुए आवाम को तमाम तर ज़मीनी हकाइक से आगाह करेगी, ये एक बड़ा सवाल होगा। शहबाज शरीफ साहब मुल्क में जारी बदअमनी के हवाले से जो कुछ सैलाब के हवाले से जो सूरत हाल हुई और पाकिस्तान माशी एतबार से जहाँ पे इस वक्त खड़ा दिखाई दे रहा है, वो तमाम तर सूरत हाल की वजाहत करने के लिए चाइना रवाना हुए, जहाँ वो चाइनीज प्रेसिडेंट से मुलाकात करेंगे, मुख्तलिफ मामलात के ऊपर गुफ्तगू होगी। और ये एक बड़ा अहम मामला होगा कि जब पिछली दफ़ा वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब थे और जब चाइनीज प्रेसिडेंट आने वाले थे तो तब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बड़ा धरना इस्लामाबाद में मौजूद था। ऐसे मौके पे जब चाइनीज़ क़यादत ये देख रही होगी कि शहबाज शरीफ साहब इस वक्त कितने सारे मामलात और मुश्किलात में खड़े हैं, कितने सारे मुश्किल फैसले उन्हें करने हैं, तो क्या चाइनीज़ जो क़यादत है वो शहबाज शरीफ साहब को उस हद तक संजीदा लेते हुए कोई बड़े ऐलानात कर सकेगी? ये यकीनी तौर पे एक मुश्किल फैसला तो ज़रूर होगा कि क्या चाइनीज़ प्रेसिडेंट से किसी किस्म के बड़े मुआहिदे का कोई बड़े ऐलानात करवाए जा सकें, कोई इस तरह की यादाश्त के ऊपर दस्तखत करवाए जा सकें, यकीनी तौर पे ये वक्त ही बताएगा। प्रोग्राम में आज सवाल से भी गुफ्तगू करेंगे और मजीद मामलात के ऊपर बात करेंगे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद जब हम लौटेंगे तो कुछ बलूचिस्तान की क़यादत और सियासी क़यादत के ऊपर भी तज़किरा होगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।
आप देख रहे हैं the Daily Show with Munir Memon. आप देख रहे हैं the Daily Show with Munir Memon.
Programme में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। तज़किरा हो रहा था इस वक्त के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो काफिला इस वक्त इस्लामाबाद के रवाना है, दूसरी वक्त मुस्लिम लीग नून की एक आला क़यादत लंदन में मौजूद है और साथ में पाकिस्तान के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ साहब इस वक्त जो मौजूद हैं वो चाइना के एक अहम दौरे पर हैं। ऐसे सूरत हाल में पाकिस्तान का मुस्तकबिल यकीनी तौर पर इस बड़ा सवाल है उसके ऊपर, और उसमें क्या होता हुआ दिखाई दे रहा है। और साथ में ये भी ज़रा जानेंगे कि बलूचिस्तान में जो क़यादतों की तब्दीलियाँ हो रही हैं, जो चेहरे तब्दील हो रहे हैं, जो वफादारियाँ तब्दील हो रही हैं, इसके पीछे के मामलात हैं। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के हमारे साथ ज्वाइन करें जनाब मीर असलम रिंद साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं। ज़रा इनसे जानते हैं कि जो सूरत हाल है, मुल्क की मजमूई माशी और सियासी सूरत हाल है, इसके ऊपर ये किस तरीके से देख रहे हैं। मीर साहब अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम मेमन साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं?
मीर साहब
नाज़रीन को मेरा सलाम पहुंचे भाई।
बिल्कुल वालेकुम सलाम। और मीर साहब पहले ये बताएं कि पाकिस्तान में लॉन्ग मार्च, धरने, ये कोई तारीख नई नहीं है। एक बार फिर से एक हम लॉन्ग मार्च देख रहे हैं, इस सूरत हाल में क्या होता हुआ दिखाई दे रहा है? क्योंकि एक जानिब लॉन्ग मार्च की तारीख में तब्दीलियां हो रही हैं, वो अपना फासला तब्दील कर रहा है, फासला गुजार भी रहा है, दूसरी जानिब क़यादत, जो मौजूदा क़यादत है, जो हुक्मरान है, उनके लिए भी मुश्किलात खड़ी हो रही हैं।
गुजारिश ये है जी कि देखिए जी, एक अच्छी रवायत नहीं है। मेरी अपनी सोच है, एक समाजी कारकुन हूँ कि ये इस्लामाबाद की तरफ चढ़ाई करने से अगर हुकूमतें ख़त्म हो जाएं तो फिर कोई भी यहाँ पे हुकूमत नहीं कर सकेगा। आपने देखा कि पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब भी प्रैक्टिस कर चुके हैं, इमरान साहब खुद भी कर चुके हैं, पीपल पार्टी ने भी इमरान साहब के दौर में जो है ना ये प्रैक्टिस की है, मुस्लिम लीग नून ने भी की है, लेकिन ये मसले का हल नहीं है। बामी मुज़ाकरात अगर करें, बैठ के टेबल टॉक पे मसले हल करें तो मुल्क की मईशत भी ख़राब नहीं होगी, मुल्क की हालात भी दुरुस्त रहेंगे, बैनुल अक़वामी जो ममालिक है वो भी हमारी इज्जत करेंगे। अगर हम आपस में दस्त गिरेबां रहेंगे तो मैं समझता हूँ कि ये जो है हमारे मुल्क के लिए ठीक नहीं होगा।
मीर साहब, ये आपने बिल्कुल सही कहा कि दस्तो गिरेबां अगर इस वक्त होते हैं जब हम देख रहे हैं कि इतने सारे आलमी सतह पे चैलेंज दरपेश हैं, तो यकीनी तौर पे मुश्किलात तो बढ़ेंगी। लेकिन एक बात बताएं कि आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि इस तरह के लॉन्ग मार्चेस से तारीख तो गवाह है कि इस तरह की कोई बड़ी तब्दीली हुई नहीं, लेकिन इस वक्त अगर सूरत हाल देखें, ये गैर फितरी सूरत हाल है। 13 जमातों का इत्तेहाद है। खान साहब ये सूरत हाल को जानते भी हैं और ये भी समझते हैं कि अगर इसमें से कोई एक या दो फरीक हुकूमत से अलहदा हो जाते हैं और ये प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते तो हुकूमत का धड़न तख्ता हो जाएगा।
सर आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन हमारे बलूचिस्तान में एक अकवाल ज़री मशहूर है, हम कहते हैं कि मोहब्बत में हमारा गला काटो, जोर जबरदस्ती से कोई हमसे कोई काम नहीं करवा सकता। तो गुजारिश ये है कि इमरान साहब से हमारी गुजारिश है, अगर आप ये समझते हैं कि आपके कंटेनर पे खड़े हो के फौज को ललकारने से या पाक फौज के ऑफिसरों के नाम लेने से आप मकसद में कामयाब हो जाएंगे, तो मैं समझता हूँ ये उनकी गलत फहमी है। एक ऐसा अदारा जो मुल्क की बका का जामिन है, जो मुल्क को संभालता है, जो बॉर्डरों को संभालता है, जो हमारे आने वाली नस्लों के मुहाफ़िज़ है, कुर्बानियाँ देते हैं। अगर उनको जो है हम चौकों पर बैठ के या खड़े होकर ललकारेंगे तो आने वाली नस्लों पर क्या असरात होंगे।
ये बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। और ये सिर्फ गालिबन खान साहब के हवाले से नहीं, आप मीर साहब माजी में इस तरह की सूरत हाल हमने देखी है ना, माजी में बड़े सारे सियासी लीडरान ने, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब मुल्क से गए, इलाज के घर से मुल्क से दूर गए, तो उन्होंने भी वहां से इस तरह के बयानात दिए थे। तो ये जो सूरत हाल है इसके ऊपर एक बार तमाम तर सियासी क़यादत को बैठ के गुफ्तगू करनी होगी, एक फैसला करना होगा।
सर, मैंने इससे पहले भी शायद आपके ही प्रोग्राम में एक दिन कहा था, चाहे मियां नवाज शरीफ साहब हो चाहे जरदारी साहब हो, उन्होंने भी कहा था कि ईंट से ईंट बजा देंगे, या मियां शरीफ साहब ने भी हमारे दो आर्मी अफसरान के नाम लेकर वो करते थे।
बिल्कुल
जो गलत है हम कहेंगे गलत है, भले हमारी हमदर्दियां उन पार्टियों के साथ हो, लेकिन पाक फौज इस मुल्क की जो है ना ज़ामिन है इत्तेहाद इत्तेफाक की और सरहदों की मुहाफ़िज़ है। हम अपने अदारों को कमज़ोर करेंगे। आप देखिए ये अरब ममालिक में जहाँ जहाँ फौज कमज़ोर हुई है उनका क्या हाल हुआ है।
मीर साहब माज़रत के साथ इदारे, हम अपनी सियासत की अगर बात करें, पाकिस्तान में इदारों को तो छोड़े, इस वक्त जमहूरियत भी कमजोर होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि ये जो लॉन्ग मार्च का रास्ता है, अगर इसमें जो तकारीर हो रही है, जो दूसरे तरह से भी तकारीर हो रही है, ऐसा मालूम होता है कि इस वक्त सियासी क़यादत के हाथ में कुछ भी नहीं है और तमाम तर जो फरीकैन है वो एक दूसरे की तरफ नहीं देख रहे, वो किसी तीसरे रूप पे देख रहे हैं जहां पे उनको लगता है, उनके ख्याल में सूरत हाल वाज़ेह हो सकती है, वो फैसला साजी हो सकती है।
सर, अगर तीसरे को गुस्सा आ गया ना, फिर ना इधर कुछ रहेगा ना उधर कुछ रहेगा। मैं आपको बताऊं, अवाम भी इनसे बेजार है, महंगाई है, वो हालात ठीक नहीं है।
गुस्सा आ रहा है वैसे मीर साहब?
जी, आवाज आ रही है मेरी?
मीर साहब गुस्सा नहीं, मीर साहब मैं पूछ रहा था कि गुस्से वाली हालात बन रहे हैं, इशारे दिए जा रहे हैं कि गुस्सा आ जाए।
सर, हालात उसी तरफ जा रहे हैं। मेरा अपना सोच है, मैं अपने तौर पर ये तजज़िया कर सकता हूँ। अगर आप फौज के सरबरान को ललकारोगे, पुकारोगे, ये मुनासिब नहीं है। समझो हम अपने मुल्क के साथ अच्छा नहीं कर रहे हैं।
ये बिल्कुल मीर साहब बिल्कुल आपने वैलिड बात की। मैं जरा चाहूंगा कि आप जरा सियासी पस मंजर के ऊपर ही बात करते हैं। इस वक्त कुर्रम में 2 दिन पहले इंतखाबी अमल हुआ, उसमें देखा गया कि खान साहब भारी अक्सरियत से उसमें भी कामयाब हुए।
जी जी
ये तो वाज़ेह है कि इस वक्त खान साहब की पॉपुलैरिटी, जो मकबूलियत है, वो अपने उरूज पर नजर आती है और तमाम पे जो हालिया तारीख में जो सूरत हाल देखने में आई है उसमें खान साहब को वाज़ेह बरतरी भी रही है। तो ऐसी सूरत हाल में आपको क्या लगता है कि आगे क्या मौजूदा हुकूमत के लिए ये मुमकिन होगा कि वो इलेक्शंस की कोई तारीख अनाउंस कर सकें?
मेमन साहब, आपको याद होगा 25 दिसंबर 2021 को मैंने आपके चैनल पे एक इंटरव्यू दिया था और मैंने पेशन गोई की थी जब हालात बन रहे थे। मैंने कहा था अगर मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत लिया तो सबसे ज्यादा इन हालात में नुकसान मुस्लिम लीग नून को उठाना पड़ेगा, क्योंकि बड़ी पार्टी हुई है। और जब फैसला जब हुआ था, आप जैसे भाई ने मुझे वही रिपोर्ट भिजवाई थी कि पीपल पार्टी वाले सिर्फ खारजा ले रहे हैं, स्पीकर ले रहे हैं, सेनेट चेयरमैन मांग रहे हैं, मतलब कोई जिम्मेदारी वाला ओहदा नहीं है। ओहदे जितनी जिम्मेदारी के वो सारे मुस्लिम लीग के पास आ रहे हैं, जवाबदेह मुस्लिम लीग है। जो आजकल महंगाई है, डॉलर ऊपर गया है, हालात खराब है, लाजमी इसके रद्द अमल में एक्शन में खान साहब को सपोर्ट मिलेगा।
और आपने जो मुस्लिम लीग नून का फैक्टर बताया, मीर साहब, गालिबन अगर मैं गलत नहीं हूं तो 2 रोज पहले एक खबर आई जिसमें रहीम काकड़ साहब, जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से था, क्वेटा के वो सदर भी रहे गालिबन, वो तहरीक इंसाफ में शामिल हुए। तो ये जो शमूलियत है तहरीक इंसाफ में, क्वेटा या बलूचिस्तान की सतह पर इसको किस तरीके से देखा जा रहा है? क्या ये महज एक इत्तेफाक है या इस तरह के और नाम है जो सामने आएंगे?
फिलहाल मैं तो समझता हूँ किसी और का नाम तो नहीं आ रहा है। रहीम साहब जो है ना, पहले भी दो मरतबा मुस्लिम लीग छोड़ चुके हैं, हालांकि मुस्लिम लीग पार्टी की तरफ से 1998 में ये मेयर बने, फिर उसके बाद मुस्लिम लीगी लीडरान के ताउन से हाशमी साहब, सरवर काकड़ मरहूम साहब, नवाब मक्सी साहब, इन सब के ताउन से उस टाइम पर मैं भी डिस्ट्रिक्ट नाजिम का कैंडिडेट था, तीसरी पोजीशन मेरी थी।
जी। जी।
तो फिर इन्होंने सब ने मिल के रहीम साहब को सिटी नाजिम बनवाया। जब उनको इसी पार्टी के जो है ना मिन्नत है। अभी आगे हम देखते हैं कि तहरीक इंसाफ वाले वो क्या करते हैं। हमारे शहर का जो रुझान है, चार अकवाम बसते हैं यहाँ पे, जो है लोगों की जो सोच है भाईजान, वो ऐसा नहीं है। यहाँ पे इमरान के फॉलोअर्स इतने ज्यादा नहीं है, कम है जी बलूचिस्तान में।
तो मीर साहब जरा ये समझाए ना, क्योंकि कहने को तो यही कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ कहीं ना कहीं अगर देख रही है तो वो इन छोटी पार्टीज के ऊपर काफी ज्यादा इन्हिसार कर रही है और कोशिश की जा रही है कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट या इस तरह की दीगर पार्टियां हैं उनको अपनी तरफ लाने की कोशिश की जाए ताकि हुकूमत की स्टेबिलिटी को यकीनी तौर पर मुतासर किया जाए।
सर, इमरान खान साहब इसमें कोई शक नहीं, कौमी लीडर है, पॉपुलर लीडर है, लेकिन उनके अल्फाज ऐसे हैं कि उनको दुश्मन की जरूरत नहीं है। ये छोटी पार्टियां इज्जत मांगते हैं, ये जो है ना अपने खासकर हमारे बलूचिस्तान के लोग जो है ना अपने सियासत से ज्यादा इज्जत को तरजीह देते हैं। अभी आप देखें नवाब मक्सी साहब जो है ना, खालिद मक्सी साहब इनके अलायंस में शामिल है। आपने असम्बली में खड़े होकर जो है ना उनका भी सुना होगा। लोग नाला हैं, पहले भी नाला थे, अभी भी नाला है, और बलूचिस्तान को ज्यादा जो है तरजीह देने की जरूरत है। यहाँ पसमानदगी है, यहाँ एहसास महरूमी है, यहाँ पे तालीमी सिस्टम ठीक नहीं है, यहाँ पे Health का सिस्टम ठीक नहीं है। गुज़श्ता 75 सालों से हम लोग जो है ये हमारे इलाके जो है बी एरिया सिवाय क्वेटा के सब पसमानदा है। सबसे पहले तालीम के बारे में कोशिश करनी चाहिए। ये जो हमारे साबका कोर कमांडर और नए कोर कमांडर ये जो इस बारे में कोशिश कर रहे हैं तालीम और सेहत के खुद विजिट भी कर रहे हैं, जो खुश आइंद बात है।
जी बिल्कुल। तो मीर साहब आप ये बताएं ना कि अब आगे क्या होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्या ये लॉन्ग मार्च अपने इख्तिताम पे पहुंच जाएगा, खान साहब खाली हाथ लौट आएंगे, हुकूमत इसी तरीके से चलती रहेगी, क्या होता हुआ दिखाई दे रहा है इस वक्त आपको?
मैं समझता हूं कि इस तरह के हालात से देखो, सामने पार्टियां बैठी हैं, सामने 13 पार्टियां बैठी हैं। अगर जोर जबरदस्ती अगर खान साहब चाहेंगे कि हम जोर से आवाम को ले जाके जत्थे के सूरत में यलगार करेंगे तो ये तो मसले का हल नहीं है जी।
लेकिन खान साहब ने तो
आप रास्ता खोला कल तो कोई भी कर सकता है।
मीर साहब आप जो कह रहे हैं, खान साहब तो इस्लामाबाद जाने का इरादा तर्क करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि असद उमर साहब ने कहा कि हम इस्लामाबाद नहीं जा रहे, हम तो पिंडी में घूमेंगे।
<laughs> बस कहते हैं ना, एक मिसाल है, कहते हैं बोलो बेटी को सुनाओ बहू को।
तो क्या आप उसको मजाक में ले रहे हो? हो सकता है वो शेख रशीद साहब से मुलाकात करने लाल हवेली जा रहे हो, वहां पे पिंडी की सड़कों पे वो चाहते हो कि अपनी मकबूलियत का इजहार करें, इसमें कौन सी गलत बात है?
जी हाँ जी हाँ, पिंडी में जो है ना खोया भी अच्छा मिलता है, मिठाई भी अच्छी मिलती है, राजा बाजार वहाँ पे जो है ना बहुत मशहूर है, वहाँ से घूम फिर के वापस आएंगे।
हाँ, तो आपको लगता है वहां से जो घूम फिर के आएंगे तो खाली हाथ आएंगे, और खुद ये हुकूमत के लिए भी ज्यादा तशवीश नहीं होगा कि मौजूदा ये जो लॉन्ग मार्च की क़यादत है वो इस्लामाबाद आ जाती है तो शायद हुकूमत की नजरों में होती, जब पिंडी का रुख हो जाएगा तो शायद हुकूमत को ज्यादा परेशानी होगी, ज्यादा बेचैनी होगी।
मेमन साहब, ये पिंडी के जाने का जो है ना, मैं समझता हूँ कि ये खान साहब डायरेक्ट पाक फौज को ललकार रहे हैं, मुश्तइल कर रहे हैं, जज्बाती कर रहे हैं, उन पे अटैक कर रहे हैं, जो मुल्क के लिए ठीक नहीं है।
आपको लगता है कि ये जो तमाम तर सूरत हाल जैसी चल रही है वैसी चलेगी, या यहाँ पे कोई एक ऐसा कोई बीच का रास्ता निकलता हुआ दिखाई दे रहा है जहां से ऐसा मुमकिन हो जाए कि तमाम तर सियासी क़यादत को एक फेस सेविंग में मिल जाए, अपने अपने वोटर्स को देने के लिए, बेचने के लिए भी कुछ मिल जाए, कुछ ना कुछ तो तमाम तर फरीकैन के हाथ में आता हुआ दिखाई देगा ना?
जनाब, अवाम तो बेवकूफ़ है, उसको कोई भी उम्मीद दिला दे, कोई भी आसरा दे दे, वो लीडरान के पीछे हो जाता है, जो हमारा तजर्बा रहा है। सुनने में आया कि सदर पाकिस्तान ने कोशिश की थी, लेकिन इमरान साहब अपने जो है टर्म एंड कंडीशन पे बैठ के जो है ना मुज़ाकरात करने चाहते थे, जो नामुमकिन है। अगर सियासी
लेकिन मीर साहब मैं आपको रोकूंगा, गालिबन परवेज खटक साहब भी यही कह रहे हैं कि इस बार मुज़ाकरात की जो तमाम तर जिम्मेदारियां हैं वो डॉक्टर आरिफ अलवी जो कि मौजूदा सदर पाकिस्तान है उनके पास हैं। तो आपको लगता है कि अभी मुज़ाकरात नहीं हो रहे किसी किस्म के?
अभी तो फिलहाल नहीं हो रहे हैं। चौधरी परवेज इलाही की तरफ से सुनने में आया कि राब्ता किया गया है। अगर ये मुज़ाकरात कोशिश होगी कि एक टेबल पर बैठे, अगर एक टेबल पे नहीं बैठे फिर मैं समझता हूँ कि फिर अस्सलाम वालेकुम हम वतनों हो जाएगा।
बिल्कुल ठीक हो गया मीर साहब, आपने अपना मौक़िफ़ दिया और यकीनी तौर पे दो टोक अंदाज में, दो टोक अल्फाज में आपने तमाम तर सूरत हाल से आगाह किया। बहुत बहुत शुक्रिया मीर साहब, आपने जो कुछ बातें बताई। यकीनी तौर पे इस वक्त जो तमाम तर सियासी क़यादत है उसे ज़रूरत इस बात की है कि वो इस तमाम तर सूरत हाल का इदराक करते हुए एक बेहतर फैसले ले, बेहतर हिकमत अमली के साथ ले और ऐसे फैसले ले जो पाकिस्तान के देर पा अमन, तरक्की को, खुशहाली को यकीनी बना सके। यहाँ पे ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद जब लौटेंगे तो इस हवाले से कुछ और गुफ्तगू करेंगे। तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च और जो तकारीर की जा रही है इस हवाले से कुछ और बात करेंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।
आप देख रहे हैं the daily show with Munir Memon.